आपका क्यूट Labrador काफ़ी ही मस्तीखोर होगा या फिर क्यूट होगा, और होगा भी क्यों नहीं, क्योंकि ये डॉग ब्रीड होते ही इतने प्यारे हैं, स्मार्ट है, दिखने में भी काफ़ी अच्छे होते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो Labrador होने के कारण आपको अवॉइड करनी पड़ेगी या फिर आप नहीं कर सकते। तो चलिए जानते हैं इनके बारे में। Number one, you can't leave your food out. अगर आपके पास Labrador retriever है तो वो एक्सप्लोर करना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आपने अगर कहीं पे फूड रख दिया हो, चाहे वो डॉग फूड हो, आपका खाना हो, मैंगो हो, बनाना हो या कुछ और भी हो, तो ये तुरंत स्निफ कर लेंगे और आप जैसे ही थोड़ी देर वहाँ से हटे और ये वहाँ पे आपको दिखते मिलेंगे। और सिर्फ खड़े नहीं होंगे, जो भी होगा वहाँ पे वो सब कुछ खा चुके होंगे। इसलिए अगर कुछ ऐसी चीज़ें हो जो उनके लिए हार्मफुल हो या फिर ऐसी चीज़ें हो जो उनको नहीं देना चाहते आप, या अभी अभी खिलाया और आप नहीं चाहते एक सेकंड में ख़त्म कर दे आपकी है, तो अलग एक जगह पे कंटेनर में आप रखें जिससे वो वहाँ पे पहुँच ना पाए, वरना ये टेबल के ऊपर चढ़ के भी कुछ भी चीज़ें ढूंढ लेते हैं खाने के लिए, क्योंकि ये एक फूडी होते हैं। Number two, you can't keep trash uncover. अब देखिए, काफ़ी सारे हमारे घर में ऐसा होता है कि हम जो है कुछ भी खाने की चीज़ें होती है, समझो नीचे गिर गई या फिर थोड़ी बची होती है, तो हम काफ़ी बार लोग डस्टबिन में डाल देते हैं। तो Labrador को जैसे मैंने बताया फूडी होते हैं और एक्सप्लोर करना काफ़ी पसंद है। तो जैसे ही आप सो जाओगे या आप नहीं होंगे तो ये जाएंगे वहाँ पे स्निफ करेंगे, डिब्बा गिरा देंगे, उसके अंदर की चीज़ें निकालेंगे, यहाँ वहाँ फैला देंगे और कुछ खाने लायक मिला तो खा भी लेंगे। इसलिए आप अपने डॉग ब्रीड को अगर सेफ़ रखना चाहते हो कुछ ऐसी चीज़ों से जो उनको नहीं देनी चाहिए, या फिर आपके घर में कचरा फैला नहीं देखना चाहते, तो जो भी उसका जो डस्टबिन होगा वो आप दूसरे टाइप का ला सकते हैं जिससे उसके पास पहुंच ना पाए। जैसे कि लीड बंद होने वाला होता है, एक बार बंद हो जाए तो बंद ही होगा, डॉग से नहीं खुलेगा, वैसे ला सकते हो, या फिर दूसरी कुछ और टिप्स यूज़ कर सकते हो। Next, you can't sleep late in the morning. अब काफ़ी सारे लोगों को लेट सोने की आदत होती है और ख़ास करके संडे को, लेकिन Labrador retriever आप लाते हो और आपने अगर उसे जो है एक रूटीन बना दिया है कि ले जाने का मॉर्निंग में, तो आप भूल जाइए कि आपको जो है लेट तक सोने मिलेगा। ये हाई एनर्जेटिक के डॉग ब्रीड होते हैं, इनको यहाँ वहाँ चीज़ें एक्सप्लोर करना, बाहर घूमना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है और ख़ास करके बाहर घूमना, ये वॉक करने के लिए, बाहर जाने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं। तो अगर आप लेट तक सोते हो तो मे बी लाने के बाद आपको ये रोकना पड़ेगा। Next, you can't leave your dog alone. अब देखिए, Labrador retriever एक फैमिली डॉग ब्रीड है, इनको अपने फैमिलीज़ के साथ, ओनर के साथ रहना, घूमना, टाइम स्पेंड करना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। तो अगर आप ऐसे पर्सन हो जो सोच रहे हो कि मैं ला दूंगा और फिर बाद में जॉब पे जाऊंगा और घर आके वापस का केयर कर लूँगा, ऐसा नहीं होगा। ये डॉग ब्रीड ज़्यादा समय तक अकेले नहीं रह सकते, डिप्रेशन में जा सकते हैं, सैड रहने लगेंगे, काफ़ी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। इनको घर में कोई ना कोई मेंबर होना चाहिए इनके साथ, भले वो आपके घर फैमिली में से कोई भी हो चलेगा, लेकिन कोई ना कोई होना ज़रूरी है। तो आप इन्हें अकेले बिल्कुल नहीं छोड़ पाओगे। Next, you can't leave small things around. अब काफ़ी चीज़ें ऐसी छोटी होती है, चाहे वो बॉल हो, आपके लिए कुछ ऐसी हेयर क्लिप हो या फिर कुछ और चीज़ें हो, अगर आपने इसको नीचे कहीं गिरा हुआ रख दिया तो आपका पप्पी Labrador उसे जाके तोड़ देगा या फिर उसके साथ खेलने लग जाएगा, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। इनको कुछ ना कुछ करने को चाहिए होता है, चाहे वो अभी आपकी फेवरेट चीज़ तोड़ना क्यों ना हो या फिर उसको खेलना हो। उन्हें नहीं पता होता कि ये क्या है, इंपॉर्टेंट है नहीं है, वो बस खेलने के लिए देखते हैं, खाने की कोशिश करते हैं। इसलिए अगर आपको ऐसी चीज़ है जो इंपॉर्टेंट है या फिर उनके लिए हार्मफुल है तो हमेशा संभाल के अलग जगह रख दे जहाँ पे वो पहुँच ना पाए। Next, you can't keep your door और विंडोज़ ओपन। अगर आप विंडोज़ समझ लो ग्राउंड फ्लोर पे रहते हो और विंडो ओपन करते हो या फिर आप डोर ओपन रख देते हो गलती से भी, तो याद रखिए एक्सप्लोर करना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। बाहर कोई भी चीज़ ऐसी दिख गई जिन्होंने इनका अट्रैक्शन ले लिया तो तुरंत भागते हुए जाएंगे, देखेंगे, स्मेल करेंगे, उनके पीछे पीछे खेलने लग जाएंगे। क्योंकि एक फ्रेंडली डॉग ब्रीड होते हैं, इनको ऐसी सब चीज़ें करना काफ़ी पसंद होता है। कुछ कुछ नए चीज़ों को जानना, नई चीज़ों के साथ खेलना, नए साथ रहना। तो अगर आपके आसपास कोई और डॉग ब्रीड रहती हो या फिर कुछ और हो तो उनको देख के ये बाहर ज़रूर जाएगा। इसलिए अगर आप दरवाज़ा है, जो विंडो है वो बंद रखें, क्योंकि इफ़ इनको पता चल गया तो ये डॉग ब्रीड कहीं भी, भी जा सकते हैं। Next, you can't have unchewed furniture. अब जब पप्पी होंगे तो इनमें बाइटिंग की प्रॉब्लम भी होगी, तो ये डॉग ब्रीड कुछ ना कुछ आपके घर की चीज़ें बाइट करते रहेंगे, चाहे वो सो, सोफ़ा ले लो या बेड ले लो, कुछ भी चीज़ मिलेगी चीव करने लगेंगे, क्योंकि बेबीज़ होते हैं, नए दांत हो रहे आ रहे होते, खुजली होती है वहाँ पर, तो ये करते हैं ऐसा। तो ये सब हो सकता है कि आपकी जो कुछ चीज़ें हो जो चीव कर ले। अगर इसे रोकना है तो उनको आप डॉग बोन दे सकते हो या फिर कुछ और दे सकते हो, कोई टॉय दे सकते हो जिससे कि वो किसी और चीज़ों को चीव ना करे। Next, you can't skip a vacuum. अब देखिए Labrador retriever के जो है हेयर फॉल या फिर शेडिंग सीज़न आता है तब होते रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा बाल देखने मिलते हैं शेडिंग सीज़न में। तो अगर आप सोच रहे हो कि मैं वैक्यूम कभी-कभी स्कीम कर, स्किप कर दूं या फिर उसकी ग्रूमिंग स्किप कर दूं या फिर घर में झाड़ू नहीं लगाऊं, तो ऐसा आप कभी नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको बाल सारी जगह देखने को मिलेंगे। जो शेडिंग सीज़न होगा उसमें ज़्यादा मिलेंगे, नॉर्मली थोड़े देखने में तो मिलेंगे ही। तो अगर आप सोचते हो कि मैं स्किप कर दूंगा तो ये भी आप अब से नहीं कर पाओगे। Next, you can't keep your schedule. अब देखिए काफ़ी लोग शेड्यूल के हिसाब से चलना चालू करते हैं और सोचते हैं ये टाइम पे ये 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 करूँगा, लेकिन अगर आपके पास डॉग ब्रीड होगा तो कभी भी उसको खेलने का मन होगा, कभी भी बाहर ले जाने का मन होगा, कुछ भी वो करना चाहेगा आपका अट्रैक्शन लेने के लिए, आपको साथ खेलने के लिए, रहने के लिए, तो आप अपने शेड्यूल के साथ तो नहीं रह पाएंगे इस कारण। इफ़ अगर आपका डॉग ब्रीड को आपको काफ़ी टाइट शेड्यूल रखना ही है तो, तो कुछ स्ट्रिक्ट चीज़ें करनी पड़ेगी या फिर घर में किसी और फैमिली मेम्बर को वो काम देना पड़ेगा, तब जाके आप कीप कर पाओगे अपना शेड्यूल। तो गाइज़ ये थी कुछ चीज़ें जो Labrador लाने के बाद आप नहीं कर पाओगे। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी और मज़ा आया होगा, तो लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए।